नमस्कार दोस्तो वागत है आप सभी का एक और नए और इंटरस्टिंग वीडियो में दोस्तो बहुती बड़ी खबर निकल के आ रही है वुमेंस IPL को लेके जहां पे हम सभी को पता है पिछले साल से जो है वुमेंस IPL को करवाया जाए कि नहीं करवाया जाए इसको लेके बहुत सारी बाच्ची चल रही थी BCCI के बीच में तो दो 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 आप सबी को बता दू BCCI नो जो है BCCI नो जो है BCCI को करने के लिए एक पहला स्टेप ले लिया है और दो दो 22 मई को जो है BCCI का पहला IPL एक्जिबिशन मैच खेला जाएगा जिहार उस्तो तारीक याद रखिये 22 मई को दो पहल को धाई बजे वानखेडे स्टेडियम में वोमेंस का IPL एक्जिबिशन मैच खेला जाएगा जो कि स्टार स्पोर्ट्स के उपर लाइफ दिखाया जाएगा वानखेडे स्टेडियम से दोस्तो बिशिस्याई के हेड है उन्होंने भी बताया है कि आने वाले एक दो साल के अंदर जो है वोमेंस IPL को भी रखा जाएगा ताकि इससे जो है वोमेंस क्रिकेट को और जादा बढ़ावा मिले दोस्तो इसके पीछे की वज़ा आपको बता दूँ कि जो हमारी वोमेंस क्रिकेटर थी वो दोस्तो वर्ल्ड कप के फाइनल तलक पहुंची थी पिछले साल लेकिन वो हार गई थी वो अलग बात है लेकिन उनके परफॉर्मेंस को देखते हुए बिसी से आएने दोस्तो आने वाले एक दो साल में वोमेंस आईपियल को भी रखने का फैसला ले लिया है जिसके चलते जो है वोमेंस आईपियल एक्जिपीशन मैच 22 मई को दोपैर को धाई बजे वानखेडे स्टेडियम में रखा जाएगा जो कि लाइफ स्टार स्पोर्ट्स पर आएगा दोस्तो आप सबी को बता दूँ यहाँ पे जो है दो टीम्स खेलेगी और दोस्तो कुल जो है दस विदेशी खिलाडी और 20 भारतिये खिलाडी इस मैच का हिस्सा होंगे जो कि ये 30 टीम जो कि ये 30 प्लेयर मिल के दो टीम्स बनाएंगे दोस्तो यही थी एक खबर की वुमेंस आईपील को लेते हुए बी सी सी आई ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है वुमेंस आईपील एक्जिबिशन मैच कराने का दोस्तो 22 माई को देखना मत भूलना दुपैर को धाय बज़े स्टार स्पोर्ट्स के उपर फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी सब्सक्राइब भी कर लीजिए तब तक के लिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और क्रिकेट खेलते रहिए झाल झाल